इसमें छः वैरायटी का तरबूज लगाया गया है। ये आप जो तरबूज देख रहे हैं, इसके अंदर आप अगर इसको कटिंग करेंगे तो इसके अंदर येलो निकलेगा, पीला, और स्वाद में एकदम बहुत मस्त आएगा, बहुत मीठा है।
जी जी। अच्छा।
स्ट्रॉबेरी के प्लाट में आप देखेंगे कि पूरा गेंदा गेंदा दिख रहा है आपको, पीला पीला।
जी हाँ जी।
तो ये जो कीड़ों का अट्रैक्शन होता है, खेत में जो प्रवेश होता है, वो सीधे पहले फ्लावरिंग पर जाता है, जो पीले कलर का होता है।
जी।
इसमें आ, समर की Lauki है, इसको हम थोड़ा एडवांस में करने के लिए आपका नवंबर में ही Lauki का सीडलिंग कर दिए थे खेत में।
जी।
उस टमाटर को बधाई करके खेती कर रहा है। तो आपके ज़मीन जो साधारण तरीके से किसान करते हैं खेती, उसके अपेक्षा आपको पाँच गुना ज़्यादा टमाटर की खेती में आपको उत्पादन मिलेगा।
जी जी। इस विधि सभी किसान भाइयों को नमस्कार। किसान साथियों, हम एक फार्म पे आए हुए हैं जहाँ पे हमारे भैया हैं। हम इनसे इनका परिचय भी जानेंगे, साथ ही साथ आपको यह भी बताएंगे कि इनके साथ कौन इस काम में जुड़ा है दोस्तों, तथा क्या-क्या फसल यहाँ पे लगाए हुए हैं ये। तो भैया अपना परिचय हो जाए।
नमस्कार दोस्तों, पूर्वांचल के आधुनिक खेती चंदौली एग्रो फार्म में आपका स्वागत है। मैं अनिल मौर्य जनपद चंदौली चकिया से बिलोंग करता हूँ। हम लोग जिस Farmhouse पे भैया आए हुए हैं, ये चंदौली एग्रो फार्म के नाम से इसको डेवलप किया गया है। इसको डेवलप करने में हमारे धनंजय कुशवाहा जी हैं, जो चहनिया कैथी से बिलोंग करते हैं। वो ज़िले में एक dragonfruit को लेकर फेमस हैं और हम स्ट्रॉबेरी को लेकर फेमस हैं। तो पिछले साल हम लोग हम लोगों ने मन बनाया कि क्यों न दो ज़िले के दो यूनिक किसान एक मंच पर आकर काम करें, ताकि इस काम को बड़े लेवल तक अंजाम देने का काम करें हम लोग। तो आज हम जिस घड़ी में, जिस समय पर खड़े हैं, वो धनंजय कुशवाहा जी और अनिल मौर्य दोनों एक कदम से कदम मिला मिला मिलाकर का, काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और इसको नए लेवल, नई फार्मिंग कमर्शियल खेती के तौर पर डेवलप किया जा रहा है। इसमें आप आगे देख सकते हैं किस तरीके से किया गया है।
आइए भैया हम लोग अंदर चलते हैं।
ये देखिए, ये कुछ टमाटर भी लगाया गया है। तो इसको
जी।
जब भी किसान भाई कोई भी खेती करते हैं, लो हाइट की खेती करते हैं, तो उसके बाउंड्री वाल पर टमाटर या हाइट वाली कोई भी फसल डाल सकते हैं। इसका उद्देश्य है कि जो बाहरी आने वाले कीड़े हैं उसको ये बचाता है अंदर वाली फसलों को डिफेक्ट होने से। तो ये हमारा एक कंसेप्ट है कि ऑर्गेनिक की तरफ हम जो लोग जा रहे हैं, तो ऑर्गेनिक में ही ये भी उसके श्रेणी में ये भी आया आता है, जो कि बाहरी कीड़ों से पौधों को बचाता है अंदर।
जी। अच्छा।
अब ये देखिए इधर उधर टमाटर ऑर्गेनिक का एक रूप था, अब इधर स्ट्रॉबेरी के प्लाट में आप देखेंगे कि पूरा गेंदा गेंदा दिख रहा है आपको, पीला पीला।
जी हाँ जी।
तो ये जो कीड़ों का अट्रैक्शन होता है, खेत में जो प्रवेश होता है, वो सीधे पहले फ्लावरिंग पर जाता है, जो पीले कलर का होता है।
जी।
इसमें हम क्रॉप गार्ड लगा सकते हैं या पीला गेंदा लगा सकते हैं या कुछ भी पीला कलर का लगाते हैं, जिस पे वो लोग अटैक करते हैं और पहले उस पर जाकर चिपकते हैं, उसको नुकसान करते हैं, उसके बाद लो हाइट की फसलों को नुकसान करते हैं।
अच्छा।
इसके वजह से हम लोग ये ऑर्गेनिक का ये भी एक रूप है जिसको फसलों को बचाया जा सकता है गेंदा लगाकर फसलों में।
अच्छा भैया, मतलब ये स्ट्रॉबेरी आप लगा दिए हैं और ये अधिक हाइट के स्ट्रॉबेरी से जो है गेंदे का लगाए हैं ताकि कीट पतंगों का जो आक्रमण हो तो इन्हीं वाले पौधे पर हो।
जी जी जी।
जी अच्छा, ये तो बड़ा बढ़िया कॉन्सेप्ट है भैया। ऑर्गेनिक की तरफ हम देख रहे हैं आप एकदम बढ़ रहे हैं।
किसान चाहेंगे तो ये मल्टी क्रॉप के भी रूप में इसको कर सकते हैं, इसलिए कि बीच बीच में आप गेंदे का भी तोड़ाई करके गेंदे को भी बेच सकते हैं, ये भी एक इनकम का जरिया है।
और बीच बीच में लगाएंगे तो आपका प्लाट भी सुंदर लगेगा और आप ये जो किस कंसेप्ट में इसको अपनाया गया है उस पर भी ये खरा उतरेगा।
जी। अच्छा अच्छा। तो भैया चलते चलते हमें थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी के विषय में भी बताते चलिए।
स्ट्रॉबेरी देखिए, ये ऑस्ट्रेलियन फ्रूट है।
अच्छा।
इसकी रोपाई अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर का इसका टाइमिंग होता है रोपाई का।
ठीक है।
और उसके बाद रोपाई के बाद ये 45 से 50 दिन में कमर्शियल हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है इसकी।
हम्म हम्म।
उसके बाद ये टेम्परेचर के आधार पर ये मार्च तक लगभग चलता है, फरवरी मार्च तक।
जी जी।
एक एकड़ में इसकी लागत है पाँच से छः लाख रुपया और मार्केट और मौसम अच्छा मिला, सही मिला तो हम इससे कम से कम दस से बारह से पंद्रह लाख रुपया आय कर सकते हैं। बहुत अच्छी खेती है।
एक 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 एकड़ से?
हाँ, एक एकड़ से बहुत अच्छी खेती है और इसको किसान भाई अपनाना चा, चाहते हैं तो अपना सकते हैं।
जी।
<clears throat> But इसका थोड़ा मार्केटिंग बहुत क्रिटिकल होता है। मार्केट में बेचने का, मार्केट अगर अच्छा उनको मिल जाए, जगह मिल जाए तो आसानी से बिक भी जाता है।
जी ठीक है भैया। अच्छा भैया, आप ट्रेनिंग वगैरह भी हम बता रहे थे कि आप चालू करने वाले हैं अपने यहाँ।
आ, जी सर, दरअसल हमको इस फील्ड में काम करते आज <clears throat> दस से बारह साल हो गया है हमारा है।
जी।
हम चाहते हैं कि इस अनुभव को अपने किसान भाइयों तक पहुंचाएं और उनको शेयर करें, साझा करें, ताकि वो भी अच्छी जानकारी के जानकार लोगों के संपर्क में आए और वो भी कम लागत में अच्छा मुनाफा कमाए वो।
हम्म हम्म। अच्छा ठीक है भैया। जी भैया बताइए।
देखिए, अब इसी इसी स्ट्रॉबेरी के प्लाट में आपका एक लहसुन भी कंसेप्ट आ गया, ठीक है।
हम्म। ठीक है।
आज बीच बीच में चार स्ट्रॉबेरी के बीच में एक एक लहसुन डाला गया है, जहाँ जहाँ जगह मिला वहाँ लहसुन डाल दिया गया। लहसुन डालने से आपका स्ट्रॉबेरी बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा, ये ऊपर चला जाएगा स्ट्रॉबेरी आपको इसको, बल्कि जब हीटिंग बढ़ेगा, हाँ टेम्परेचर बढ़ेगा तो इसमें ये आपका ठंडा रखने में सहयोग भी करता है। बट जहाँ जितने एरिया में लहसुन है वहाँ उस वो पौधा पूरा अपने समय पर पूरा स्वस्थ था, कोई बीमारी नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं था, प्रोडक्शन में भी कोई कमी नहीं थी। तो ये भी एक ऑर्गेनिक का रूप है, जहाँ लहसुन प्याज की खेती करेंगे जिस फसलों में मल्टी क्रॉप क्रॉप के रूप में, वो फस फसलें बीमार होने से बच जाएंगी, आपका दवा का खर्च बचेगा।
जी भैया, हम देख रहे हैं कि आप बहुत सारे लोगों को रोजगार भी जो है कि उपलब्ध करा रहे हैं।
जी, अब इतना बड़ा काम को अंजाम देने के लिए बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होती है।
जी जी।
एक Farmhouse बनाया गया है, तो इसको चलाने के लिए बहुत सारे वर्कर, लेडीज़ और जेंट्स दोनों हैं, परमानेंट है, कुछ लोकल हैं।
हम्म जी।
तो <clears throat> इस हिसाब से जब लंबा काम करना है तो लोग हैं तो उनको रोज़गार तो मिलेगा ही, बट उनके अलावा काम नहीं हो सकता किसी का भी, चाहे कोई कंपनी या फर्म हो, बिना स्टाफों के अलावा काम नहीं हो सकता।
जी।
तो इसको इस सामंजस्य बना कर रखा गया है।
जी जी ठीक है भैया।
तो भैया ये Lauki ki kheti हम देख रहे हैं आप, तो इसके विषय में बताइए।
लौकी देखिए समर की लौकी है। इसको हम थोड़ा एडवांस में करने के लिए आपका नवंबर में ही लौकी का सीडलिंग कर दिए थे खेत में।
जी।
उसके बाद जाड़ा का इसमें बहुत अनुकूल जाड़ा नहीं था हम हम लोग के पक्ष में, लेकिन फिर भी जाड़े से लड़ते लड़ते इस कंडीशन पे इसको बचाए हुए हैं। बट ये पिछले दो महीना से हार्वेस्ट हो रहा है। इस तरीके से अगर किसान खेती कर रहे हैं एडवांस में, नवंबर में या दिसंबर में ही लौकी का पौधा लगाकर या नर्सरी लगाकर उसको इस तरीके से अगर करते हैं तो बहुत अच्छा इनकम कमा सकते हैं।
जी जी।
आप देख सकते हैं कि आ, कितना अच्छा ये पूरा कवर किया हुआ है पूरे चारों तरफ से इसको, जो इसका शेड बना हुआ है, इसको इतना गर्मी होने के बाद भी पूरा शेड बना हुआ है इसका।
जी। जी जी भैया। हाँ, क्योंकि मचान से लोग बताते हैं कि गर्मियों में मचान सक्सेस नहीं होता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि आप मचान से ही किए हुए हैं।
हाँ, लोग कहते हैं, बट इसका जो तरीका है उस तरीके से अगर किया जाए तो सब कुछ संभव है। हमारे चकिया में बहुत सारे फार्मर ऐसे हैं जो कि नेनुआ, लौकी, करेला, जो कुछ भी है, कद्दू वगैरह सबकी खेती मचान विधि से ही करते हैं। गर्मी में चाहे जाड़ा या बरसात हो, कभी भी हो, वो नीचे करते ही नहीं है। इसमें ये फ़ायदा ये है कि आपकी जो भी है फ्रूट है वो लंबी लंबी होंगी, शाइनिंग होगा होगा उसमें, और जो भी फ्रूट ख़राब होते हैं ज़मीन पर लगकर, मिट्टी के कीचड़ से लगकर, वो आपका ख़राब नहीं होगा, आपकी बेल लंबी जाएगी और लंबा समय तक चलेगा आपका।
जी।
और दवा वगैरह फेंकने में, तोड़ाई करने में भी बहुत आसानी होती है, लेबर कास्ट बचता है आपका।
जी। और भी इधर टमाटर हम देख रहे हैं कि सूखा गया है, लेकिन ये भी आप बहुत विधि विधिवत तरीके से लगाए हैं।
हम्म। हाँ, ये टमाटर हमारा लगा है अक्टूबर का।
जी।
अक्टूबर, अब ये जो इसकी अस्त व्यस्त व्यवस्थाएं देख रहे हैं, पाइप अस्त व्यस्त जो व्यवस्थाएं इसकी देख रहे हैं, ये आपका जो जाड़े के दिन में ओलावृष्टि हुई थी, पानी अधिक बारिश हुई थी, उसके वजह से इसकी व्यवस्थाएं थोड़ा सा बिगड़ गई है।
जी जी। हाँ हाँ। जी जी।
लेकिन चढ़ाने से बहुत अच्छा फ्रूट मिलता है, बहुत अच्छा प्रोडक्शन मिलता है, जिससे किसानों को बहुत अधिक लाभ होता है। हम बता दें आपको कि अगर कोई भी किसान अगर टमाटर स्टिक पर कर रहा है, टमाटर को बधाई करके खेती कर रहा है, तो आपके ज़मीन जो साधारण तरीके से किसान करते हैं खेती, उसके अपेक्षा आपको पाँच गुना ज़्यादा टमाटर की खेती में आपको उत्पादन मिलेगा इस विधि से करने में।
जी। जी जी। इस विधि से करने पे।
इसमें जो भी फ्रूट होते हैं पूरा सेफ होता है, सड़ता नहीं है, बारिश हो या कुछ भी हो, मतलब फंगस का अटैक बहुत कम होता है।
जी जी।
थोड़ा सा बधाई का खर्च आता है, बट वो प्रोडक्शन अधिक बढ़कर आता है, इसकी वजह से ये आपका निकाल देता है खर्च।
जी। तो आइए हम लोग दोस्तों थोड़ा सा अंदर मचान भैया कैसे बनाए हैं और थोड़ा सा ये एक देख लेते हैं कि क्या व्यू है अंदर से।
आइए। हम्म
जी भैया।
हम्म आप देख सकते हैं कि मचान विधि से कितनी फ्रूटें, कितना फल लगा हुआ है। देखिए, अब छोटा बड़ा छोटा बड़ा करके कल का हार्वेस्ट भी हुआ है इसमें से।
अच्छा अच्छा।
बाकी आप देख सकते हैं कि कितने ज़बरदस्त तरीके से इसमें फ्रूटिंग हुआ है।
हाँ हाँ।
तो इस तरीके से अगर किसान खेती करें तो बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।
ठीक है। जी। बहुत ज़बरदस्त जो है फ्रूटिंग हुई है भैया, हम देख रहे हैं इस पे।
जी भैया, सपोर्ट वाला बता रहे थे आप।
हाँ, ये सपोर्ट है। जैसे आप मतलब इस बीच में कई पार्ट बनाए गए हैं, पार्ट बना बना कर वहाँ पर स्टिक लगा लगा कर इसको दोनों तरफ से रस्सी से खींच खींच कर बांधा गया है, ताकि उधर का सेट उधर न वजन लेकर लटकने दे और इधर का इधर न भागने दे, ताकि दो बैलेंस इसका बना रहे।
जी जी जी।
चारों तरफ से इसको तारों तारों से खींच कर बनाया गया है इसको इस तरीके से।
अच्छा
अगर Lauki ki kheti में मचान विधि में ये ये बहुत ज़रूरी होता है कि सपोर्ट देने के लिए, बगल से सपोर्ट, बाहर से सपोर्ट, अंदर से सपोर्ट, चारों तरफ से सपोर्ट रहेगा तो आपका मचान टिक पाएगा।
जी। और स्प्रिंकलर इसमें भी हम देख रहे हैं कि है भैया।
हाँ, स्प्रिंकलर इसमें है तो ये <clears throat> जो अंदर की गर्मी है, ये जो ज़मीन है आपका, ये जो हिट होगा तो तो भी आपके पौधे को प्रभावित करेगा, इफेक्ट करेगा।
जी जी जी।
तो उसको बचाने के लिए आपको इस माइक्रो स्प्रिंकलर डाला गया कि फुहारा से ये पूरा आपका ह्यूमिडिटी कंट्रोल करे।
अच्छा अच्छा, ठीक है। देख रहे हैं भैया, इधर शिमला मिर्च भी आप लगाए हैं।
हाँ, शिमला मिर्च है, उधर उधर ब्रोकली है, हमारा कट गया है ब्रोकली।
जी जी जी
आ, सभी सब्जियों की मैं खेती कर रहा हूँ। तो शिमला मिर्च का तो अंतिम समय आ गया है, ये अब समाप्ति की तरफ चल रहा है।
जी
अब तो इसमें अब जैसे हीटिंग बढ़ेगा, 40 डिग्री टेम्परेचर से ऊपर होगा तो इसमें फ्लावरिंग फ्रूटिंग बंद हो जाएगा।
जी
अब जो पीछे का है वही सब खराब हो गया है फ्रूट।
जी जी ठीक है। और ये भी वैरायटी पीछे की हम देख रहे हैं कि है।
हाँ, ये इसमें इस प्लॉट में चार वेराइटियाँ डाली गई हैं।
जी जी।
तो अलग अलग वेराइटियों का अलग अलग परफॉर्मेंस है इस समय दिख रहा है। कोई अर्ली है, कोई थोड़ा लेट है, इस तरीके से चल रहा है।
हाँ हाँ। जी
ली और लौकी आपका एक ही साथ का लगा हुआ है, नवंबर का ही लगा हुआ है।
ठीक है।
<clears throat> ये भी इसको भी जाड़े से बहुत बचाया गया। बचाने के बाद जैसे इस टेम्परेचर आया फरवरी का, वैसे पकड़ कर चलना शुरू हुआ।
हम्म,
अब कम से कम इसकी लगभग बीस तोड़ाई हो चुकी है।
जी
अभी इस स्टेप पर हमारी भिंडी है, प्रोडक्शन बहुत ज़बरदस्त है इसका। आप देख सकते हैं कि इसमें शाखाएं बहुत है, एक एक पेड़ में देख सकते हैं कि कितनी शाखाएं हैं इसमें, कल्ले बहुत चले हैं इसमें।
जी।
हर हर पेड़ में, हर पौधों में आपको कल्ले कल्लों की संख्या चार पाँच नज़र आएंगी।
हम्म।
और कल्ले की संख्या अगर भिंडी में बढ़ती है तो आपका प्रोडक्शन ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, कई गुना बढ़ेगा आपका।
भैया ये तरबूज की खेती आपकी है?
हाँ, ये पूरा प्लाट जो दिख रहा है पीछे, ये पूरा तरबूज ही लगा हुआ है।
कितने एरिया में है ये?
ये चार एकड़ है, चार एकड़ है पूरा।
अच्छा, ये टोटल चार एकड़ में है।
ये इसमें तरबूज ही लगाया हुआ है। इसमें छः वैरायटी का तरबूज लगाया गया है। ये आप जो तरबूज देख रहे हैं, इसके अंदर आप अगर इसको कटिंग करेंगे तो इसके अंदर येलो निकलेगा, पीला, और स्वाद में एकदम बहुत मस्त आएगा, बहुत मीठा है।
जी जी। अच्छा
और इसमें आ, कुछ और वैरायटी हैं जो कि बाहर से पीला दिखेंगी आपको, अंदर रेड दिखेगा, बाहर से हरा दिखेगा, अंदर पीला दिखेगा, बाहर से हरा दिखेगा, अंदर ऑरेंज संतरे के कलर का आएगा।
ठीक है। हाँ हाँ। जी।
सबका स्वाद अलग अलग है। और कुछ आइस बॉक्स में है जो कि काला वाला जो बाज़ार में आता है, वो भी तरबूज हम लगा रखे हैं।
हम्म।
तो पाँच छः वैरायटी का तरबूज लगा रखे हैं ताकि मार्केट का मार्केट के हिसाब से हम लोग खेती करते हैं। जो डिमांड होती है मार्केट में, किस तरीके का आप पैदा उत्पादन करिए, हम लोग बेचने के लिए तैयार हैं। तो उस हिसाब से भी हम लोग काम करते हैं, बट अपने हिसाब से भी काम करते हैं।
जी, तो इसमें भी कुछ स्टेज वगैरह बता रहे थे कि पहले स्टेज होता है, इसमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए।
स्टेज क्या है, अब पौधों को किसानों को समझना पड़ेगा कि पौधे के किस किस स्टेप पर किस किस न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है, उसको देना पड़ेगा उनको समय समय पर।
जी,
बस वही समझने की ज़रूरत है। अगर वहाँ अगर चूक होते हैं किसान तो उनके उत्पादन और फ्लावरिंग फ्रूटिंग में दोनों में दिक्कत आती है।
दोनों में समस्या आती है। ठीक है भैया, और आप इसमें देख रहे हैं भैया कि पपीता वगैरह भी लगाए हुए हैं, इसके पीछे क्या?
हाँ, पपीता वगैरह भी लगाया है, मल्टी क्रॉप में इसको पपीता डाला गया है, बट अभी तो हम लोग पहली बार पपीते की खेती कर रहे हैं।
जी।
अब आगे क्या होता है इसको देखा जाएगा। अभी तो पपीता लगाकर अभी सर्वाइव करा रहे हैं।
अच्छा, सर्वाइव करा रहे हैं। हम देख रहे हैं कि भैया ये कुछ हमको स्वीट कॉर्न जैसा लग रहा है।
हम्म। हाँ, स्वीट कॉर्न नहीं है, मक्का है।
जी, मक्का है। अच्छा
इस पपीते को धूप से बचाने के लिए मक्का का प्रयोग किया गया है, ताकि आने वाली मई जून की जो लू है, गर्मी है, हवा, उसको उसको रोकने के लिए, उधर से धूप रोकने के लिए दोनों तरफ से इसको बचाया गया है <clears throat> ताकि पपीतों पर उतना प्रभाव गर्मी का न पड़े।
अच्छा अच्छा, ना पड़े। ठीक है भैया।
हम्म, हम्म।
जी भैया, ये क्या है?
ये देखिए, फ्रूट फ्लाई कंट्रोल करने के लिए फेरोमोन ट्रैप इसको बोलते हैं। हम लोग अपना देसी जुगाड़ लगाकर आ, बोतल में ही इसका जो आता है ल्योर लगाई हुई है।
ठीक है। हम्म
अब इसके जो सेंट निकलता है, इसका सुगंध निकलता है, उससे अटैक होती हैं जो फ्रूट फ्लाई मक्खियाँ हैं और जाती हैं, उसमें बेहोश होकर नीचे गिर जाती हैं।
हम्म जी
इस हिसाब से फ्रूट फ्लाई रोकने का एक तरीका है, जिसकी वजह से दवा का खर्च आपका बच जाएगा।
जी जी
जो तना फल छेदक होते हैं, जो तना छेदक होते हैं कीड़े, उनके रोकथाम के लिए।
हम्म
और आपका उधर क्रॉप गार्ड है उधर, ये एक क्रॉप गार्ड है, ये भी एक ऑर्गेनिक का रूप है।
ठीक है जी भैया।
आप हमारे फसलों में देख सकते हैं कि कई ऑर्गेनिक तरीका अपनाया गया है। ये जो उड़ने वाली मक्खियां हैं, जो इंसेक्टिसाइड है, जो ये मक्खियां हैं जो पत्तों के नीचे रस चूसक मक्खियां हैं, उसको ये कंट्रोल करता है, आते हैं।
हाँ हाँ
इसमें भी एक ल्योर लगा हुआ है, सेंट लगा हुआ है, जो उड़ कर जाता है, उसको अटैक करता है, खींचता है और इस पर आकर चिपक जाते हैं, गोद लगे हुए हैं।
अच्छा,
ये भी एक तरीका है जिससे दवा का खर्चा बचा सकते हैं।
ठीक है।
और इसी प्लॉट में आपको आगे दिखाते हैं हम कि जो नीली पन्नियाँ लगी हुई हैं वो इंसेक्टिसाइड को कंट्रोल करती हैं।
हम्म
जो इंसेक्ट वाले कीड़े होते हैं, जो <clears throat> insect को बढ़ावा देते हैं, उस उस कीड़ों को खींचती है वो।
हम्म ठीक है भैया, वो एक अलग वैरायटी थी ना, और ये हम देख रहे हैं कि येलो कलर बाहर से भैया यही बता रहे थे, अंदर से रेड है।
हाँ, ये बा, बाहर से पीला दिखेगा, अंदर से आपको रेड दिखेगा काटने पर।
जी जी।
आ, ये अलग वैरायटी है, इसमें अब और भी वैरायटियाँ हैं जो मैं बता चुका हूँ।
हाँ हाँ अच्छा भैया, तो मतलब सब अलग अलग वैरायटी छह प्रकार की आप बता रहे थे लगभग लगाए हैं।
इस प्लॉट में छः प्रकार की वैरायटी है, बट आपको उधर दिखेगा आपको मस्क मेलन, उस पोल के साइड में मस्क मेलन दिखेगा।
अच्छा उधर, ठीक है, तो आइए हम लोग उधर ही देख लेते हैं।
हम्म।
जी भैया, यही है मस्कमेलन।
ये है आपका मस्क मेलन, आपको अच्छे से दिखा रहे हैं। मस्क मेलन देखिए, और इसको आप अच्छे से कवर करिए। देखिए इसमें फ्रूटिंग कितनी हुई है, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, पूरा पूरा का पूरा अभी छोटा फ्रूट है बट बहुत ज़्यादा है।
जी जी हाँ हाँ
देखिए इसमें पूरा एकदम है।
जी।
इस हिसाब से फ्रूटिंग हुई है मस्क मेलन है। ये आपका आ, ये मुस्कान से नाम मुस्कान के नाम से है। इसका टी एस एस पॉइंट है आपका सोलह परसेंटेज। एक बॉबी लगा हुआ है उसका टी एस एस अठारह परसेंटेज है। टी एस एस मतलब स्वीटनेस पॉइंट को दर्शाता है, जो इसकी मिठास होती है उसको दर्शाता है।
ठीक है। जी।
और बॉबी के अलावा मतलब इंडिया में कोई ऐसा तरबूज नहीं है कि जो उससे भी ज़्यादा मीठा हो।
अच्छा।
बॉबी हमारे यहाँ लगा है, मुस्कान लगा है।
हम्म।
और इसकी खासियत यह है कि अब ये पकने के बाद ये प्लाट के चारों तरफ 500 मीटर दूरी तक रात में अगर चलते हैं तो हवा के रूप में इसकी सेंट जाती है पूरी पकने के बाद।
हाँ। अच्छा।
इसकी ये खासियत है। और अब जब फाड़ कर इसको खाएंगे, जब फाड़ेंगे, जिस भी कमरे में फाड़ेंगे, जहाँ भी फाड़ेंगे, उस, उस एरिया तक इसका सेंट पूरा फैल जाता है।
हाँ। जी।
ये इसकी खासियत है।
अच्छा। और सिंचाई हम देख रहे हैं कि आपने इसकी भी प्रॉपर व्यवस्था कर रखी है।
बिजली सिंचाई की हमने व्यवस्था जब Farmhouse लिया गया उसके बाद आ, सारी व्यवस्था अपने तरीके से किया गया है।
जी जी।
हम्म, और <clears throat> सो, सोलर पैनल एडवांस में डाला गया है।
solar panel वगैरह भी हम देख रहे हैं। जी जी।
आ, उसके बाद ताकि जब भी बिजली ख़राब हो इस गर्मी के समय में तो हम सोलर से अपना पंप चला सकें।
हम्म। जी। और सिंचाई का भी व्यवस्था हम देख रहे हैं, पूरा आप जो है पाइप दौड़ाए हुए हैं।
हाँ, सिंचाई की व्यवस्था है हमारा जो है आ, फ़िल्टर व्यवस्था है, यहाँ से पानी सप्लाई होती है।
जी जी।
और ये जो ड्रम देख रहे हैं आप इसमें, ये पूरे ड्रम में डिकम्पोजर बनाया हुआ है।
हम्म।
ये भी एक ऑर्गेनिक है जो मिट्टी के बैक्टीरिया को बढ़ावा देता है।
जी अच्छा।
मिट्टी के एक पूरा ड्रम में और डिकम्पोजर बनाया गया है। और ड्रिप के माध्यम से हर पेड़ों तक, हर यहाँ इसके माध्यम से इसको डाल डाल कर इसमें, हाँ, यहाँ से इसको डालकर पूरे सिस्टम के द्वारा पूरे फसलों, पूरे पौधों तक पहुँचाया जाता है डिकम्पोजर, ताकि वहाँ जाए, वहाँ की मिट्टी भुरभुरी करे, वहाँ के बैक्टीरिया को हमारे जो मित्र कीट हैं उसको बढ़ावा दे।
जी।
इस तरीके से काम किया जा रहा है।
जी।
और ये चार चार फिल्टर लगे हुए हैं।
जी जी।
फिल्टर ताकि ड्रिप का जो हमारे चिप लगा हुआ है ड्रिप में, वो जाम ना कर पाए बालू जाकर, इसलिए कि बोर थोड़ा सा बालू ज़्यादा देता है, इसकी वजह से चार चार फिल्टर लगाकर इसको सर्वाइव कराया जा रहा है।
हाँ। अच्छा अच्छा भैया, उस वजह से ना।
हम्म।
तो इसमें क्या भी आप घोल किस किस चीज़ का बनाए हैं, जैसे कोई एक
ये डिकम्पोजर हमारा है, दो किलो गुड़ लगता है। हम्म, और डिकम्पोजर की एक डिब्बी आती है, उसको डाल दीजिए और दो किलो गुड़ डाल दीजिए, उसके उससे बनाइए और उसका आपका ख़त्म होता है तो फिर इसी डिकम्पोजर को दूसरे दो पानी, दूसरे ड्रम में पानी भरिए और 20 लीटर डिकम्पोजर डालिए, दो किलो गुड़ डालिए।
ठीक है। हम्म।
जैसे मट्ठे का वो होता है कंसेप्ट होता है, जोरन लगाकर इसको बनाना है, तो ये आप बढ़ाते चले जाएंगे, चाहे सालों साल बढ़ाते चले जाइए।
वही बस बैक्टीरिया इसमें कंसेप्ट है।
हाँ, बैक्टीरिया इसमें से उसमें डालिए और उसको बैक्टीरिया का जो भोजन है, गुड़ है, उसको माइक्रो सूक्ष्म गुड़ है तो उसको आप डालते जाइए, आपका बढ़ता चला जाएगा, उसके कोई दिक्कत नहीं उससे।
जी। जी अच्छा ठीक है। मतलब बेसिकली आप 80 बाई ट्वेंटी माने 20 बाई 80 का जो कंसेप्ट आप लेके चल रहे हैं कि 80% ऑर्गेनिक, 20 में ही केमिकल जो है प्रयोग आप ले...
हम्म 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 जहाँ केमिकल की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर हम लोग को केमिकल लेना पड़ता है, बट हम प्रयास करते हैं कि ऑर्गेनिक ही खेती किया जाए, इसलिए कि अभी हमको लग रहा है कि एक साल भी नहीं हुआ इस Farmhouse को लिए।
जी।
अब अब तक इसमें हम एक लाख के ऊपर का मुर्गी का बीट और आपका भेड़ का बीट है और पशुओं का बीट है, इसको लाकर मतलब गोबर, पशुओं का गोबर लाकर मैंने पूरे खेत में डाल चुका हूँ एक लाख से ऊपर का,
जी अच्छा,
जो कि किसान नहीं कर पा रहे हैं। अपने घर का भी गोबर अपने खेतों में नहीं डाल पाते हैं समय से।
नहीं डाल पाते हैं भैया। या मतलब इतनी बड़े पैमाने पे व्यवस्था कर रहे हैं तो इनकम का आपका क्या टारगेट है कि कैसे इनकम होता है, क्या है?
इनकम तो देखिए अभी टारगेट जो है लगभग लागत चालीस लाख रुपया लग चुका है इसमें है, और प्रॉफिट अभी के प्लस अभी जा रहा है, बट प्रॉफिट कुछ नहीं है अभी, नो प्रॉफिट नो लॉस में हम लोग चल रहे हैं।
जी। जी।
और लगा है अभी इस साल देखिए निकल पाता कि नहीं निकल पाता है। सेटअप सेट लगाने में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट हुआ है, इसलिए कि नया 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 Farmhouse है, इसमें बहुत सारे डेवलपमेंट का काम हुआ है, इसकी वजह से इन्वेस्ट ज़्यादा हिस्सा लाया है इसमें।
जी। हम्म। अच्छा, ये सेब वगैरह का भी हम देख रहे हैं साइड साइड आप लगाए, ट्रायल पे है क्या ये?
हाँ, ट्रायल के रूप में बहुत सारे पौधे लगाए गए हैं जिस पर हम हमने डिस्कस नहीं किया है। अब ये सक्सेस हो जाए तो फिर इस पर डिस्कस किया जाए।
एक बार और हम लोग सक्सेस हो जाए तो वीडियो इस पे लेके आएंगे भैया।
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है जी भैया, इधर हम देख रहे हैं कि पपीता का भी आप खेती किए हुए हैं।
हम्म, पपीता तो है, पपीता अभी पहली बार कर रहे हैं।
जी।
आ, पपीता इधर लगाया जा रहा है, अभी कुछ पपीता के लिए उधर तैयारी भी पीछे चल रही है लगाने के।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये इधर जो बन रहा है बेड आपका, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
तो कितने एरिया में है भैया ये जो इतना अभी आप लगाए हैं टोटल?
पपीता है हमारा है पाँच बीघा के समथिंग है।
जी जी, पाँच बीघा में है और बाकी इधर जो कर रहे हैं टोटल लेके मतलब।
हम्म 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 सारा।
ठीक है भैया। जी भैया, हम देख रहे हैं इधर आपने खीरा भी लगाया हुआ है।
हम्म समर में हमारा खीरा और तरबूज दोनों फेवरेट है। ये इसलिए कि मैंने जब खेती में कदम रखा तो मैं शुरुआत खीरे से ही किया था, खीरे की ही खेती से किया था और खीरा की खेती से बहुत अच्छा मुनाफा कमाया था।
अच्छा ठीक। हाँ हाँ। जी।
छोटे ही एरिया में किया था बट बहुत अच्छा हमारा हमको ये लगा।
जी।
उसके बाद अब तक मैंने बारह साल में खीरे की खेती नहीं छोड़ा हूँ। कई शिफ्ट में मैं खीरा लगाता हूँ। अब एक एक शिफ्ट मेरा अभी डाउन हो गया है और दूसरा शिफ्ट अभी निकलना शुरू हुआ है और तीसरे शिफ्ट वाला की भी अभी तैयारी चल रही है, अभी छोटा छोटा प्लांट है।
जी।
तो इस तरीके से कई शिफ्ट में खीरे की खेती हम करते हैं।
जी ठीक है। तैयारी चल रही है आपकी?
ये dragonfruit की खेती की तैयारी चल रही है, अभी पीलर वगैरह गड़वा रहे हैं, अभी इसका प्लांटेशन नहीं हुआ है, प्लांटेशन भी करवाना बाकी है, बाकी और पिलर भी गड़वाना भी बाकी है।
जी। हाँ। जी जी।
अभी बहुत सारा काम इसमें बाकी अभी है करने के लिए।
तो dragonfruit तो भैया दो विधि से लगाई जाती है, हमको लग रहा है आप पोल विधि से लगाएंगे।
हम्म, ये हम पोल विधि से लगा रहे हैं।
जी जी।
आ, अभी पोल विधि पर ही रिसर्च चल रहा है हमारा।
जी, और तब तक आप मल्टी क्रॉप के एवरेज में जो है आप तरबूज लगाए हुए हैं।
हम्म, तरबूज लगा हुआ है हमारा, तरबूज भी है इसमें, पपीता भी है और मक्का भी है।
हाँ हाँ ठीक। जी, मक्का भी है इसमें। हाँ
मल्टी क्रॉप में कई कई Cropping किया गया है खेतों में।
जी जी, मल्चिंग का यही तो बेनिफिट है भैया कि आप कई फसल एक साथ ले सकते हैं, साथ ही आप ड्रिप का भी जब लगाएं सिस्टम सिंचाई के लिए अच्छा है भैया।
हम्म हम्म।
भैया इसमें हम प्याज में देख रहे हैं आप नीली पन्नी भी लगाए हुए हैं, ये क्या है भैया?
हाँ, प्याज में है और खीरों में भी जगह जगह लगा हुआ है नीली पन्नी, ये इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, जिससे जिस हाँ जिससे जिससे पौधे में सिकुड़न आती है, जो रसचूसक होते हैं, हाँ, इंसेक्ट को फैलाते हैं, वो कीड़े जाकर उस पर चिपकते हैं।
तो ये दो कलर में है इससे। हम्म।
पीले वाले पर पत्तियों के अंदर जो उड़ने वाले कीड़े होते हैं वो चिपकते हैं, जो मोटे कीड़े उड़ने वाले वो चिपकते हैं।
जी।
और फ्रूट फैलाई के लिए फेरोमोन ट्रैप डाला गया है इसमें।
अच्छा ठीक है।
हम्म।
भैया मल्चिंग विधि से प्याज हम जो है पहली बार देख रहे हैं, तो इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है आपका?
मल्चिंग विधि से प्याज लगाने का फ़ायदा किसानों को यह है कि इसमें जो <clears throat> आप देख रहे हैं कि घास वगैरह नहीं है, आ, उसके बाद प्याज का जो गांठ है इसकी आप देखिए एकदम पूरा एकदम ऊपर आ रहा है, मल्चिंग से ऊपर आ गया है, जड़ सिर्फ मिट्टी में एक दो इंच धसी हुई है और बाकी पूरा इसका सेटअप उसका बाहर आ गया है।
जी। जी।
तो इसमें फ़ायदा यह है कि जब मल्चिंग विधि से हम प्याज लगाते हैं तो इसमें जो लेबरों का निराई गुड़ाई करने का, जो कोड़ाई करने का, जो घास निकालने का जो खर्च आता है वो पूरा का पूरा बच जाता है। इसमें एक भी निराई गुड़ाई नहीं करनी होती है और पूरा आपका ये खर्च बचेगा और घास फूस जहाँ नहीं होगा उसमें पैदावार आपकी अधिक होगी, जो कि घासों से बचकर ये रहेगा।
जी। अच्छा अच्छा। और भैया हम देख रहे हैं कि ये ढलान पे है जो है पूरा आपका खेत, तो इसके लिए जो आप क्या प्रॉपर व्यवस्था किए हैं सिंचाई वगैरह की, जैसे पानी रोकने की या कुछ?
सिंचाई के लिए आप देख रहे हैं कि ड्रिप की पाइप जगह जगह पूरा लगे हुए हैं, पूरे प्लाट में आप देखे होंगे, जहाँ जहाँ भी आप आ, सारी चीज़ों को देखे हैं वहाँ पर आपको हर जगह आपको पाइप ड्रिप लाइन दिखी होगी।
जी।
तो ड्रिप इरिगेशन पर ही हम काम कर रहे हैं, ड्रिप इरिगेशन से ही सिंचाई करनी है, जिसकी वजह से कम सिंचाई में अधिक खेतों को हम सींच सकते हैं, गर्मियों में पानी की बचत कर सकते हैं।
जी। जी। अच्छा, मार्केटिंग के लिए भी आप कुछ बता रहे थे कि चंदौली एग्रो फार्म के माध्यम से आप मार्केटिंग वगैरह करते हैं।
तो मार्केटिंग तो आपका जो सब्जियों का मार्केटिंग होता है वो चकियाँ होता है, चंदौली होता है, चहनिया होता है, बनारस भी होता है।
जी जी।
कई मंडियों में जहाँ अच्छा रेट मिलता है वहाँ पता करके वहाँ माल भेजा जाता है सब्जियों का। बाकी और जो फ्रूट की खेती हम करते हैं, स्ट्रॉबेरी करते हैं, वो बनारस की कई मंडियों में भेजा जाता है, वहाँ पर भेजकर उसको सप्लाई दिया जाता है।
ठीक है। हाँ।
ये हमारा पौधशाला है जो देख रहे हैं आप, इसमें कई चीज़ों के पौधे रखे गए हैं।
जी।
कुछ नर्सरी डाला गया, अभी देखिए इधर मिर्ची का है, इधर आपका है बैगन अभी तैयार हो रहा है, इधर कटहल वाला है, उधर आपका नींबू है, पपीता है, तो, तो कई चीज़ें यहाँ पर रखी गई जिसमें हम पौधे तैयार करके अपने खेतों तक पहुँचाने का काम करते हैं।
हम्म। जी। तो ये आप अपने से करते हैं भैया, कलम वलम हम देख रहे हैं किया हुआ, तो अपने से कि कहीं और से?
नहीं नहीं, बाहर से आया है, अभी रखा गया है पौधा लगाने के लिए, जगह खाली होगा तो लगेगा।
जी।
ये सब बाहर से ही हुआ है। बाकी ये सब जो ट्रे विधि देख रहे हैं ये सब हम अपने यहाँ करते हैं, खुद करते हैं।
अच्छा, अपने यहाँ करते हैं।
हम्म, मैं चाहूँगा कि ज़िले के किसानों तक मैं अभी मैसेज देना चाहूँगा कि जो भी ज़िले के किसान आगे बरसात से जो भी जिन भी चीज़ों की अगर पौधों की ज़रूरत उनको होगी तो वो हमसे संपर्क करेंगे और कौन से वैरायटी का बीज उनको चाहिए वो बताएंगे कि हमको इस इस चीज़ का ये वैरायटी का बीज चाहिए तो हम नर्सरी तैयार करके भी उनको देने का काम करेंगे।
जी।
इस पर भी हम काम करना शुरू करते हैं।
ठीक है, चाहे प्याज का हो, लौका का हो, बैगन का हो, कोई भी हो।
हाँ, मतलब जो उनको चाहिए कि हमको इस चीज़ का बीज चाहिए, इस वैरायटी का चाहिए, तो वो बीज उनको अवेलेबल कराया जाएगा यहाँ से।
जी ठीक है, ठीक है।
टाइम लग।
दोस्तों पूरा वीडियो हमने जो है आपको नीचे से दिखाया है। अब हम ऊपर से एक व्यू आप लोगों को दिखा देते हैं दोस्तों, पहाड़ी पर से चढ़ के देख सकते हैं दोस्तों कितना बढ़िया जो है व्यू आ रहा है पूरा। ये भाई साहब का farm यहाँ से लेके वो जो आपको दिख रहा है वहाँ पे कराकट लगा हुआ, वहाँ तक पूरा farm है इनका। तो भैया आप कुछ बता रहे थे।
मैं अपने और किसान भाइयों से बताना चाहूँगा कि जिस भी किसान साथियों को यहाँ से जानकारी लेनी है, अच्छी सीख लेनी है, वो आए हमारे यहाँ ट्रेनिंग के लिए, हम उनको ट्रेनिंग भी देंगे।
जी।
आने वाले समय में बताएंगे कब ट्रेनिंग हम शुरू शुरू कर रहे हैं। और यहाँ बहुत सारे फसलों की खेती हुई है जो कि डिफरेंट डिफरेंस है, Multi Cropping में हुई है, वो उनको देखने का मौका मिलेगा। और जो दर्शक हैं उनको अगर यहाँ टूरिस्ट के दृष्टि से आना है तो इसको हम लोग एग्री टूरिज्म के भी दृष्टि से डेवलप कर रहे हैं और किसान ट्रेनिंग सेंटर की दृष्टि से डेवलप कर रहे हैं। तो एक आ, हमारे Farmhouse के जस्ट बगल में एक छोटा सा पहाड़ है, पहाड़ पर से भी इसका लुक अच्छा दिखता है। और आप देख सकते हैं उधर सरकारी आईटीआई कॉलेज बना हुआ है और इधर इस साइड में आपका गैस प्लांट बना हुआ है, किचन गैस प्लांट में। हमारे पहाड़ के जस्ट पीछे सरकारी पीएससी कैंप बनने जा रहा है तीन सौ बीघे में। तो ये बहुत अच्छा एरिया है ये टूरिस्ट के लिए, घूमने लोगों को घूमने के लिए आने वाले समय में। तो हम इसको टूरिस्ट बनाना चाहते हैं, तो वो लोग हमसे जुड़ें और जानें। अभी प्रेजेंट में आपको वेजिटेबल और फ्रूट वगैरह की खेती देखने को मिलेगी। आगे चलकर बहुत सारे चीज़, सारी चीज़ों को डेवलप किया जाएगा यहाँ पर।
ठीक है, धन्यवाद भैया।